हलेबरुब्रों कव्हारिवां इकम्ड फिर्षर ápका स्वाकत है हमारे इस ट्रयानल पर जहांपर आज हम आपके लिए लेकर करके आए हैं consistency concept के बारे में एक चोटा सा topic जो कि आपका accounting concept का ही एक topic है accounting concepts में कई सारे ऐसे concepts है जिनको आप follow करते हुए चलते हो जिनमें से एक आपका ये consistency concept है अब ये consistency concept कहता क्या है तेखो बेटा consistency concept जैसे कि इसका नाम कह रहा है consistency यानि कि एक तरीके का रहना हमेशा जैसे कि आपने कई बार देखा होगा है just taking an example ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ सके जैसे कि आज़कल के बच्चे है they are with someone else in this first year ठीक है अगर आप उनको next year ये next to next year में लोगे तो आप उनको किसी और के साथ देखोगे either friendship में कह लो या फिर किसी और चीज में कह लो तो वहाँ पर क्या है कि consistency नहीं है कल किसी और के साथ परसो किसी और के साथ तो यहाँ पर consistency नहीं है वैसे ही accounting करते टाइम पर आपकी पास कुछ basic methods जो हैं यहाँ पर options में होते हैं जैसे अगर आप depreciation charge करने जाओगे तो आपके पास normally दो method है Straight line method and return down value method अब यह दो method आपके पास हैं एक साल आप इसको use कर रहे हो दूसरे साल आप इसको use कर रहे हो तीसरे साल फिर आप इसको use कर रहे हो उसे के साथ जो है निरंदर बने रहो ऐसा मत करो कि आज ये कल वो आज ये कल वो ये चीज मत करो तो यहाँ पर consistency concept ये बताता है कि भाया आपके पास जो है कई सारे accounting करने के थोड़ी situations में जो है कुछ situations में आपके पास options होते हैं अगर आप उनमें से एक option एक साल यूज कर रहे हो so you have to be with that same option in the next year and next to next years and so on तो आपको जो है same situation के साथ जो है बार बार जुड़े रहना पड़ी का means that the same accounting principle यानि कि same accounting principles जो है आप यूज करोगे should be used for preparing financial statement for different period यानि कि different periods के लिए जब आप financial statement prepare करोगे तो वहाँ पे आप जो accounting principles यूज कर रहे हो वो same होना चाहिए आपके different periods ल should not be a change in accounting method from year to year ऐसे नहीं है एक साल आप इसको use करो एक सार उसको use करो तो यहाँ पे ऐसा change नहीं होना चाहिए आपके accounting methods में जैसे ही आपका साल दर साल बढ़ रहा है क्यों क्योंकि यहाँ पे comparison possible नहीं हो पाएगा let's suppose आपके पास 1000 रुपे की जो है कोई product का कुछ asset है आपन साल जो है 10% के according इसकी straight line value method से depreciation निकाल लिया और next year फिर return down value से निकाल लिया अब यहाँ पे comparison करना होगा वो बड़ा impossible बड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे comparison हो ही नहीं पाएगा क्योंकि यहाँ पे जो आपनी method से यहाँ पे depreciation निकाला है वो depreciation अलग होगा औ यहाँ जिस method से निकाला है उसकी value अलग होगी जो कि यहाँ पे compare करने के लिए फिर possible नहीं होगा तो यहाँ पे अगर आप same जो है जिसके आपके पास दो friends है एक है जो मुसीबत में साथ दे देता है एक है जो मुसीबत में भाग निकलता है तो एक time आप जो है उसको दोनों financial statements को भी compare करना कि पिछले साल इतना depreciation था भी इतना है और वही पे जो है आपके लिए comparison के साथ-साथ यहाँ पे अगर आपको किसी और के सामने अपने books दिखानी है तो वहाँ पे भी वो easily समझ पाएगा कि हाँ इनकी किताबे क्या बोलती है ठीक है example के तौर पे यहाँ पे depreci depreciation है अगर आपका fixed asset पे वह आपने provide किया है straight line basis पे तो वहाँ पे वही consistency आपको जो है constantly आपको वही यूज करना है for years after consistency जो है आपकी personal biasness को eliminate कर देती है let's suppose इस बार जो है आपने पहले आपने straight line method से अपना depreciation calculate किया था तो उसका आया था 500 ठीक है और वही पे अब आप क्या कर रहे हो आप देखते हो यह written down value method से जादा आ रहा है यह कम आ रहा है जो भी situation आ रही है अब आपको पता है कि यह वाला मैं use करूँगा तो मेरे लिए favorable यह होगा क्योंकि यह मेर बढ़ा देखा और कल को मेरा profit कम हो जाएगा और उसकी वज़े से मुझे tax कम देना पड़ेगा तो यहां पर जो आपकी consistency maintain रहेगी तो इससे आपकी personal business जो है यह पर आपका जो personal agenda है यह उसमें आपका जो भी अपना benefit देख रहे हो वो कही ना कही eliminate हो जाएगा जो कि एक अच आपको आपको अपने personal business को side में रखना पड़ता है और यहां पर comparable result आपको मिलते हैं तो यहां पर consistency अगर है तो वो eliminate कर देकी personal business को और help करेगी आपको comparable results अचीव करने में नेक्स यहां पर है अगर जो principle है आपका consistency का वो follow नहीं किया जा रहा है और accounting information जो है आपकी enterprises की उसको आप usefully compare नहीं कर पाओगे with similar information about other enterprises and so also within the same enterprises for some other period that suppose आपके पास दो साल के यहां पे आपकी खुद के financial statement आपकी खुद की किताबे हैं आपकी खुद के accounts books हैं but still यहां पे आपने अलग method यूश की आपने अलग method यूश किया है तो आप इसको compare नहीं कर पाओगे ठीक है वहीं प आपको consistency बना करके तो रखनी है पर इसका मतलब यह नहीं कि आप change नहीं कर सकते consistency आप किसी के साथ हो consistency में हो 6 साल, 7 साल, 8 साल but अगर वह person toxic है तो आपको तो छोड़ना पड़ेगा आपका दोस्त भले ही आप उसके साथ चडड़ी-बड़ी है आपका बच्पन से साथ है यह वाला concept आपको कोई चीज बदलने से रोकता है यहां पर प्रॉबिट नहीं किया जाता अगर आपको जो है method आपको straight line से जो है written down की तरफ जाना है बिल्कुल जाहिए मतलब यहां पर अगर आपको जो है यहां पर change करना है बिल्कुल कीजिए पर इसका मतलब यहीं है साल दर साल change ही करते जा रहे हो कि आज यह दोस्त नहीं वो नहीं बलकि इसमें जो है अगर आप change करते हो तो यहां पर आपको अपनी statements में यह बताना पड़ेगा अपने financial accounts में यह बताना पड़ेगा कि आपने इसको change किया है और इसको change करने की वज़े से आपको कौन सा इसमें क not profit changes, changes profit नहीं किया जाता है, changes profit नहीं होते हैं जबकि आप यहां पर जो है desirable change है, एक change जो desirable है जिसको किया जाना चाहिए जरूरी है और यहां पर आप उस change को बताएंगे and उसके effect को जो है clearly आप stated करेंगे आपके financial accounts में, okay, I hope this is clear to you all guys, now let's see you in the next video, till then take care of yourself and take care of your health, bye